Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे अपनी indian economic बुक से, जिसका नाम है एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। यानी कि आपको इसमें ईवीएस की याद आ जाएगी जो आप कभी बचपन में पढ़ा करते थे। एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है गाइस? तो सबसे पहले एनवायरनमेंट का मतलब समझते हैं। एनवायरनमेंट का मतलब क्या है? तो आप बोलोगे जो हमारे आसपास चीज़ है सारी एनवायरनमेंट है। यस, yes, उसी को एनवायरनमेंट कहते हैं। सो एनवायरनमेंट की जो डेफिनेशन बुक में लिखी है वो भी सेम ही लिखी है। Environment refers to the total planetary inheritance. जितना भी हमारे टोटल प्लैनेट में चीजें हैं ना, उसे हम एनवायरनमेंट कहते हैं। And the total of all resources is called environment. हमारे एनवायरनमेंट में जो भी चीजें हैं सारी चीज हमारा एनवायरनमेंट कहलाती है, चाहे वो हवा है, पानी है, धूल है, मिट्टी है, कुछ भी है, वो हमारा पूरा एनवायरनमेंट है। आकाश है, सब कुछ एनवायरनमेंट है। सो एनवायरनमेंट जो भी हम हमारे से बाहर जो भी सारी चीजें हैं वो एनवायरनमेंट है। Right. So environment is a total planetary inheritance. जो हमारे प्लैनेट में जितनी चीजें हैं और जितने रिसोर्सेज हैं उसे हम एनवायरनमेंट कहते हैं। एनवायरनमेंट में गाइस दो टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, एक होता है बायोटिक एलिमेंट्स, एक अबायोटिक एलिमेंट्स। बायोटिक वो होते हैं जो लिविंग होते हैं, जो सांस लेते हैं, जैसे कि ह्यूमन, हम लोग, जानवर हो गए, पेड़ पौधे हो गए, पेड़ पौधे भी सांस लेते हैं भाई, कभी पढ़ा था ना, याद है ना। और अबायोटिक जो सांस नहीं लेते, जैसे चेयर, टेबल, कुर्सी, ये सब क्या है, अबायोटिक एलिमेंट्स है जो लिविंग नहीं है, ठीक है। तो हमें तो अपने एनवायरनमेंट में सारी ही चीजें देखने को मिलती हैं। अब गाइस हम बात करते हैं कि एनवायरनमेंट क्या काम करता है, तो मैं आपको बोलूंगी कि हम एनवायरनमेंट के बिना रह ही नहीं सकते। तो सबसे पहली चीज़ तो एनवायरनमेंट हमें लाइफ देता है। जो हमें हवा मिल रही है, ऑक्सीजन मिल रही है, वो हमें एनवायरनमेंट से ही तो मिल रही है। पानी जो मिल रहा है वो भी एनवायरनमेंट से ही मिल रहा है। तो जो बेसिक चीज़ें से लेकर सारी चीज़ें एनवायरनमेंट से मिलती है। तो सबसे पहला जो बुक में थर्ड नंबर पर है, लेकिन मेरे लिए वो फर्स्ट नंबर पर है, एनवायरनमेंट सस्टेन लाइफ। क्योंकि जो हमारे जीने के लिए बेसिक चीज़ें हैं, हवा, पानी, धूप, सब हमें एनवायरनमेंट से मिलता है। सो एनवायरनमेंट सस्टेन लाइफ। इसके बाद है guys, environment provide resources for production. Environment हमें सारे रिसोर्सेज देता है, खाने के लिए सारा फल फ्रूट्स वगैरह देता है, कितने सारे रिसोर्सेज देता है जो हम प्रोडक्शन जिनकी वजह से कर पाते हैं। तो there are two types of resource, renewable and non renewable. Renewable resource कौन से होते हैं, जिन्हें आप यूज करते रहो और जनरेट होते रहते हैं इकॉनमी में, मतलब एनवायरनमेंट में दोबारा से जनरेट हो जाते हैं। नॉन रिन्यूएबल जो अपनी मर्जी से जनरेट होते हैं, हमारे कुछ करने से या वो कुछ नहीं है, उनको बहुत लंबा समय लगता है, तब वो बनेंगे, नहीं तो नहीं बनेंगे। जैसे कि कोयला, कोल जिसे कहते हैं हम लोग, that is a non renewable resource. आप यूज कर लोगे वो खत्म हो जाएगा, दोबारा से धरती आपको उगा के नहीं दे देगी कि लो ये लो, राइट। तो उसे नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स कहते हैं।
इसके बाद एनवायरनमेंट एसिमुलेट वेस्ट, सबसे बड़ी चीज़ जो एनवायरनमेंट जितना हम लोग वेस्ट छोड़ते हैं एनवायरनमेंट सब कुछ अपने में समा लेता है, तो एनवायरनमेंट एसिमुलेट्स वेस्ट। उसके बाद है it provide aesthetic services. Aesthetic means beautiful services. आपको जो हिल स्टेशन देखने को मिलते हैं, रिवर्स देखने को मिलती है, ये कौन दे रहा है, कौन दिखा रहा है? एनवायरनमेंट। हमारे बस की तो कुछ है ही नहीं ना कि रिवर वगैरह हम खुद से कुछ करेंगे, तो सब कुछ हमें एनवायरनमेंट, ये ब्यूटीफुल सीन्स जो क्रिएट होते हैं ये एनवायरनमेंट हमें देता है, हम नहीं करते। जो बारिश होती है एनवायरनमेंट दे रहा है, हम नहीं दे रहे। So that is the functions of environment. ये तो सिर्फ चार लिखे हैं, मैं इस पर पचास लाइनों से ज़्यादा लिख सकती हूँ कि एनवायरनमेंट हमें क्या कुछ नहीं देता, राइट right? और आप भी लिख सकते हो, बल्कि उससे ज़्यादा ही लिख सकते हो, राइट right? इसके बाद गाइस बात करते हैं कैरिंग कैपेसिटी की। हमें एनवायरनमेंट में जो होता है एनवायरनमेंट क्राइसिस को फेस करना पड़ता है। एनवायरमेंटल क्राइसिस किसे कहते हैं? जो वर्ड है गाइस ये मिटाती हूँ मैं, एनवायरमेंटल क्राइसिस किसे कहते हैं? सो गाइस एनवायरमेंटल क्राइसिस देखो हमें एनवायरनमेंट चीज़ें देता है, ठीक है। सो, हम लोग एनवायरनमेंट से चीज़ें लेते हैं, ठीक है, एक्सट्रैक्शन जिसे कहते हैं हम लोग, कि एनवायरनमेंट हमें चीज़ें देता है और हम उसे यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर हम उसे यूज़ करके क्या देते हैं एनवायरनमेंट को इन रिटर्न? बहुत अच्छी चीज़, वेस्ट, क्योंकि हमारे पास एनवायरनमेंट को देने के लिए कुछ है ही नहीं, हम उसे वेस्ट देते हैं। तो जब भी हम एनवायरनमेंट से चीज़ें एक्सट्रैक्ट करते हैं, चाहे वे फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, हम लोग फिश अगर जो नॉन वेज खाते हैं वो भी एनवायरनमेंट से चीज़ें लेके खाते हैं। एनवायरनमेंट हमें सारी चीज़ें देता है, कोयला देता है, बहुत सारी चीज़ें हैं गाइस जो हमें मिनरल्स हैं, पानी है, सब कुछ हमें एनवायरनमेंट दे रहा है, राइट। तो हम वहाँ से एक्सट्रैक्शन करते हैं, लेते हैं, ठीक। सो गाइस जब भी हमें एनवायरनमेंट से एक्सट्रैक्शन हम लेते हैं तो वो हमेशा उसकी कैरिंग कैपेसिटी के अंदर होना चाहिए। इट मीन्स कि वो रिसोर्स को एटलीस्ट हम उतना लें कि वो उसे रीजनरेशन का टाइम दे दे। अगर हम सारे पेड़ एक बारी में काट देंगे तो हमें ऑक्सीजन लेने में दिक्कत हो जाएगी। अगर हम सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कंजम कर लेंगे तो आगे क्या करेंगे? सो, जो भी हम एक्सट्रैक्ट करते हैं इकॉनमी से, जो भी हम अपने एनवायरनमेंट से ले रहे हैं, तो वो हमें उसकी कैपेसिटी के अंदर ही कंजम्पशन करना चाहिए कि वो रीजनरेट करने का हम उसे समय तो दें कि दोबारा से वो सारी चीज़ें रीजनरेट हो जाएं। अगर ऐसा होगा कि हम एक ही बारी में सारी चीज़ें कंजम्पशन कर लेंगे तो अगली बार हमारे पास कुछ चीज़ें ही नहीं होंगी लाइफ को सर्वाइव कराने के लिए। तो एक्सट्रैक्शन जो होना चाहिए should be within the limit of regeneration होना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज, वेस्ट इतना होना चाहिए कि वो उसकी अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी के अंदर हो।
क्योंकि हम अपने एनवायरनमेंट से लेते बहुत कुछ है लेकिन देते क्या है, वेस्ट। लेने वाले हम बहुत सारी चीज़ें ले रहे हैं लेकिन दे क्या रहे हैं, वेस्ट। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ले रहे हैं वो लिमिट में ले कि रीजनरेट हो सके, और जो दे रहे हैं वेस्ट वो इतना दे कि भाई वो उसे अब्जॉर्ब कर सके। लेकिन जब ये चीज़ें लिमिट में होती हैं तो, तो चलो ठीक है, उसे कैरिंग कैपेसिटी कहते हैं। लेकिन जब ये चीज़ें कैरिंग कैपेसिटी से बाहर हो जाती है एनवायरनमेंट के, तो गाइज उसे हम एनवायरमेंटल क्राइसिस कहते हैं। यानी कि हम या तो बहुत ज़्यादा एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं या फिर हम बहुत ज़्यादा वेस्ट अपने एनवायरनमेंट को दे रहे हैं। तो हमें जो भी चीज़ करनी चाहिए वो within the capacity, carrying capacity of the environment होनी चाहिए। तो कैरिंग कैपेसिटी का मतलब क्या हुआ, extraction should be in the limit of regeneration and waste should be in the limit of the absorption. ठीक है, इसके बाद आता है गाइस कि रीजन क्या है कि हमें एनवायरमेंटल क्राइसिस को फेस करना पड़ता है। तो सबसे पहला रीजन है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। जिस हिसाब से हमारी जनसंख्या बढ़ रही है तो वेस्ट भी बहुत हो रहा है, चीज़ें हम आ, कूड़ा कचरा पॉल्यूशन, गवर्नमेंट गवर्नमेंट कह रही सॉरी, <laughs> कूड़ा कचरा पॉल्यूशन हम एनवायरनमेंट को दे रहे हैं। दूसरा, हम ले भी उससे बहुत रहे हैं। आप देखोगे अर्थ फुली मतलब ऑक्यूपाई होती जा रही है, हमारे देश की तो स्पेसिफिकली पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, तो पॉपुलेशन सबसे बड़ा रीज़न है जो हम अपने एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाते हैं। Second, extensive and extraction of resources. इसका मत, क्या मतलब है, एक्सटेंसिव एक्सट्रैक्शन ऑफ रिसोर्सेज है ये वर्ड। एक्सटेंसिव मतलब एक बहुत ज़्यादा लिमिट से हम अपने रिसोर्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं एनवायरनमेंट में। अभी देखो पेड़ कट रहे हैं तो कटे जा रहे हैं, ये नहीं सोच रहे हैं हम लोग कि कितनी ऑक्सीजन में दिक्कत आती है, गाड़ियों से पॉल्यूशन निकल रहा है, तो मतलब बहुत ज़्यादा हम एनवायरनमेंट से रिसोर्सेज ले रहे हैं और एनवायरनमेंट को जो गलत चीज़ें हैं, नेगेटिव चीज़ें हैं, वो बहुत ज़्यादा दे रहे हैं। तो हम अपने रिसोर्सेज को बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो कोल की बात हो, कोयले की बात हो, वो भी बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं क्योंकि कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ की। Third guys, effluent consumption and production. Effluent consumption होता है यानी कि हम कंजम्पशन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और उसका बेसिक रीज़न क्या है, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है हमारी, तो हमारे यहाँ पर कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा है और प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट चीज़ों को जनरेट नहीं कर पाता उतनी जल्दी, तो एनवायरनमेंट को क्राइसिस फेस करना पड़ता है हमारी वजह से। उसके बाद है गाइस फोर्थ, ग्लोबल वार्मिंग। अब आप सबको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग के क्या-क्या रीजंस रहे हैं, क्या रीजंस रहे हैं ओजोन लेयर के डिप्लेशन के, तो वो भी एनवायरनमेंट क्राइसिस लेकर आ रहा है क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है और उसके कहीं ना कहीं रीज़न हमारे घरों में लगे एसी और टीवी ही, और टीवी कह रही हूँ सॉरी फ्रिज है, जिनसे बड़ी ख़राब गैसेस निकलती हैं जो कि एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाती है। इसके बाद है गाइस पॉल्यूशन, जो कि हमारे इंडिया में और स्पेसिफिकली दिल्ली में तो बेशुमार है। पॉल्यूशन का मतलब इतना पॉल्यूशन है हमारे दिल्ली में तो स्पेसिफिकली कि किसी भी बंदे को जो बेचारा बाहर स्टेट से साफ सुथरा अंदर से सही एकदम आएगा ना बॉडी वाइज, दिल्ली में आके इतना पॉल्यूशन फेस करने को मिलता है। तो पॉल्यूशन जब हमारे शरीर को इतना नुकसान बना पहुंचा रहा है, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहा है, तो पॉल्यूशन सबसे बड़ा कहीं ना कहीं रीज़न है गाइस एनवायरमेंटल क्राइसिस का। इतनी गाड़ियां हैं, इतने व्हीकल्स हैं, कंस्ट्रक्शन से पॉल्यूशन फैलता है और इसके अलावा वाटर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये बहुत सारे रीजन्स है गाइस जिसकी वजह से एनवायरमेंटल क्राइसिस फेस करना पड़ता है। आई होप गाइस आपको ये टॉपिक समझ आया होगा, और अगर नहीं आया तो आप अपनी क्वेरी मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। आईडी है Tabitamassey. Thank you.